तो चले विशन आज की जो M3R5 के हमारे क्लास होगी पाइथन की वो क्लास नंबर होगी 4 और काफी important topic आज का जो हम cover करेंगे आसा करते हैं आपको जितने भी 3 क्लासे हुई हैं आपको समझ में आई होगी समझ में आरी तो वीडियो को फिरते देख लीजेगा और उसको लाइक जरू कर देगा चैनल पने हैं तो सब्काइब कर लेजेगा इसी पकार की latest फिरी आपको लाइफ क्लासे प्रवाइट की जा रही हैं और विद इसमें हम जो है आपको MCQs नहीं solve कर रहे हैं theory with MCQs आपको solve कर रहे हैं और मेरा थान क्लास जल्दी आपको देखने को मिलेगी ठ continue बने रहे हैं और सभी की वीडियो जो है चैनल पर अबलेबल भी हैं आप वहां से भी theory of course इसका जो है course देख सकते हैं और easily वहां से ही अगर आप देखेंगे तो आपके 90% easily आपके नंबर बन सकते हैं ठीक है तो यहां पर M1, M2, M3, M4 की practical plus MCQs की वीडियो से अबलेबल है यह वाली playlist में आप यहां से जाके इसको जरूर देखें 24 MCQs M1, M2, M3, M4 और practical की वीडियो से यहां पर अबलेबल हैं जिन बच्चों के जो भी model है यहां पर जाके देख सकते हैं ठीक है तो चलिए आज का जो topic है वो cover करते हैं काफी important topic हमने इसमें लिया है आज हम बात करे करेंगे सिर्फ और सिर्फ एक ही topic जो है list का हमारा list संबंदिन जितने भी question एग्यांपल होंगे सभी हम आपका decision करेंगे with live example के सार्ड तो चलिए दिख लेतने पहले list basically हमारी होती क्या है तो list एक हमारा python का data structure है ठीक है data structure लिका जाता है क्योंकि जितनी भी आपके data structure के topic होते insertion ठीक है और भी जो आपके sorting के जितने भी topics होते हैं हम उसको भी इसमें involve कर सकते हैं उसको भी filter कर सकते हैं या उसको भी हम index कर सकते हैं या कुछ भी कह सकते हैं list में उसको हम involve कर सकते हैं जिसका इसको data structure भी कहा जाता है जो एक समान प्रकार के data items को set में रखता है ठीक है और यह सभी पेकार के data item को support भी करता है जैसे कि हमारे पार letters है यानि कि हमारे strings है, number है या फिर boolean value है इस पेकार के कोई भी values है आपका जो है list है वो इसको support करता है तो इंगलिस में अगर बात करें तो list is a data structure which is also called collections of item in which we can store anything like string, float आपका integer और आपका boolean value ठीक है तो यह हो गई इसके definition तो दूसरे point देख लेते हैं एक list में उपयोग में हम प्रोग्राम में data को store कर सकते हैं इसके बाद में उपयोग कर सकते हैं इसके अलाबा list में नए item जोडने, मौजूद करने item को update करने, उसे हटाने के लिए भी इसमें उपयोग कर सकते हैं list का एक मुख, list एक मुख python का data structure है और यह unstructure जैसे tuple और जो आपके set होता है उससे अलग होता है list के साथ हम अपने data को असानी से manage कर सकते हैं और इसके program को भी smooth यानिकी sural बना सकते हैं इसका उधरन के लिए लेखें, यहाँ पे example हमें ने दिया हुआ है जैसे कि यहाँ पे example है fruits एक हमारा variable हमने create किया है, जो कि list है और इसमें हमने apple banana orange को store किया हुआ जो कि एक string values यहाँ पे available है ठीक है, इसमें देके तीन follow के नाम दिये गए है यहाँ पे उधरन के लिए fruit एक list है और इन सभी के जो element है, वो अब इसमें store किया गए तो list में element को index के जरीए, index के जरीए access किया जाता है ठीक है, तो इसमें indexing 0 से start होती है 0, 1, 2, आगे तक यतने value है और यह आपकी जो है, इस तरह से चलती है और अगर reverse में देखा जाए इसको, तो यहाँ से minus 1 से count होता है minus 2 और minus 3, इस पकार से इसकी indexing की जाती है और index की संख्या जो होती है, इसके element के अधार पर उसके इस्तान लग की जाती है और list के पहले element को 0 से सुरू किया जाता है ठीक है, यह मैंने आपको बता दिया तो यह है छोटी सी इसकी definition हाँ, एक question बहुत जादा बनता है इसमें तो इसके लिए हम आते हैं अपने blackboard पर, इस पर discussion करेंगे हैं हम अच्छे से समझाएंगे आपको तो list का जो syntax है, कुछ इस पकार से आप कह सकते हैं syntax अब note करने वाली point इसमें क्या है, उसको note कर लीजे तो note करने वाला जो point है यहाँ पे we write the item of the list inside square bracket के अंदर इसको लिखा जाता है ठीक है, square bracket जहाँ भी दिख जाएगा आप समझादा यह वो list की value है ठीक है, और सभी जो आपके value होगी, जो items होगे वो comma से separated में लिखे जाएंगे, ठीक है, double inverted comma तो सिर्फ नाम वगरा के लिए यूज़ करते हैं, अब जिसके कोई number है तो उसके आगे comma लगेगा, उसके बाद फिर कोई नाम देना है तो इस पकार से, आपने माल लेजे, आम भी नाम दिया है यहाँ पे फिर comma लगाएंगे, इस पकार से list को जो है लिखा जाता है ठीक है, उसके बाद है, देखे, दो point है इसमें, उसको भी देख लिएजे दो point को जिस पकार से बनते हैं इसमें, जैसे कि duplicate कल मैंने आपको बताया था, duplicate जो है इसमें allow करता है ठीक है, duplicate are allow तो आपका जो list है, वो duplicate values को allow करता है जैसे कि list में दो value है, जैसे कि यहाँ पे 10 है और यहाँ पे 2 है, 3 है, फिर last में फिर 10 है यहाँ पे तो यह duplicate value को print कर देता है, ठीक है उसके बाद है, दूसरा point है, list are आप कहा सकते है, list are e-mutable है, mutable है, इसका mcqs आता है तो इसलिए इसको बता दे है, list आपका जो होता है, mutable होता है, कि mutable यानि कि changeable होता है, इसको आप change कर सकते हैं, इसलिए इसका रखा गया है ना mutable, ठीक है तो यह आपका है list का topic इतना चीज़ समया कि list के बारे में अब हम आपको बता देते हैं, list में जो है हमारे पास, क्या-क्या जो है हम इसके practicals के जो program है, उसको समझेंगे, तो list के जो practical है, उसकी indexing आप note कर लिजे, यहाँ पर हम बता देते हैं तो सबसे पहले है list को list को जो हमारा है, वो list को create करना है, ठीक है, list को create करना है तो मैं यहाँ पर point लिख देता हूँ, list creation, list को create करना है ठीक है, वीडियो लंबी होगी मैं detail मैं आपको बताऊंगा, list with some value, हम कोई list के साथ कुछ value प्रेंट करेंगे, examples जो मैं मैं आपको बताऊंगा, list with some values, उसके बाद indexing, उसकी list की indexing कैसे करिया आती है indexing, ठीक है, उसके बाद slicing, sli, cing spelling आप लोग देख लिएगा sli, जो भी spelling mistake हो, तो mistake कोई दिक्कत नहीं, आप लोग सही note करिएगा उसके बाद है, count of list, count करना है value को count का function आपको बताया जाएगा append कैसे किया जाता है, list को append का function, देखेंगे हम लोग pop, इसको heading डाल के आप लोग bullet बना के लिख सकते हैं अपनी copy में, अगर आप note करते हैं, तो इस परकार से लिख लिजेगा, उपर heading डाल लिएगा practical program, ठीक है, या practical topic, list practical topic इस परकार से, उसके बाद या list, इस परकार से, कुछ भी डाल सकते हैं उसके बाद, insert list को insert कैसे किया था, उसके बाद हम देखा जाएंगे, उसके बाद list को sort कैसे करना है ठीक है, और हमारे पास extend function, extend function है ठीक है, उसके बाद है reverse function, इन सभी पर देखेंगे आपके प्रेटिकल ने पूछे जाते हैं आपके प्रेटिकल में भी पूछे जाते हैं और साथ ही आपका mcq में पूछे जाता है जिस कांड़ से, यह सारे चीज़ें आपको पता होने जाए, और copy function इसलिए मैं बहुत डेटेल में आपको समझा रहा हूँ इस पकार से आपको अभी तक किसी ने बताएं ने होगा length of list ठीक, उसका program देखेंगे उसके बाद एक topic आता है nested list इसी में एक दो program जैसे की list एक program और आता है list comprehension ठीक है list comprehension ठीक है, तो इतने topic से जो है list में हम cover करेंगे ठीक, यह सारे topic topic जो है list के program हम लोग देखेंगे तो इसके लिए हम IDE पर चलते हैं और हम Tony IDE को यूज़ कर रहे हैं, आप python का IDE भी यूज़ कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है, आप उस पर भी program कर सकते हैं तो चलिए अब हम देखते हैं, फटाफट list के जितने ही programs, यहाँ पर मैंने आपको heading बताएं उसके एक एक example कैसे create किया जाते है तो हम यहाँ पर इसका use कर रहे हैं इसमें भी आप output ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है या फिर आप जो है, python ID जो मैंने आपको बताए है उसके भी आप programming कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है सेम इसमें भी run करेगा वैसे ही दोनों पर मैं बता दूँगा, अगर मालेज़ा आपके पास यह वाला है तो इसके भी आप करताए है चले इसी पर मैं एक छोटा सा बता देता हूँ आपको अब जैसे कि है इसमें भोला जाए आपसे आपको list बनानी है empty list अगर create करनी है तो आप simple सा क्या लिखेंगे list 1 कोई नाम आपने दे दिया और यहाँ पर square bracket लगा दिया और print कर देंगे print और bracket में जाके इसमें हमने देते हैं type बता देगा यह है क्योंकि empty list है इसमें कोई value तो है नहीं तो अगर simple सी list हमको print करनी तो हम लिखेंगे list 1 और इसको enter कर देंगे ठीक है तो जैसे हाँ एक bracket इसमें stack है यह close होगे आप देखिए आपको जैसे इसमें लिख देंगे तो इसमें देगे कोई value तो हमने इसमें दी नहीं है क्योंकि empty list है ठीक है तो print कर देगा उसका type भी हमको पता करना है list 1 का तो list 1 का type क्या है list है इसमें कोई value हमने नहीं दी है ठीक है तो यह सिंपल सा आपका example अब इसी में अगर हम एक list create करें यहां पर तो देखे कैसे क्रेट होगी तो चलिए मैं यहां पर आ जाता हूं ठीक है इस क्ळाइन को हम कर लेते हैं यहां से copy और यहां पर निचे आते हैं यहां से हम दूसरा 40, double import comma हमने लेखा Amit, Amit नाम से हमने यहां पर एक श्टिंग क्रेट किया, ठीक है, Amit, comma और एक हमने बूलन वैलू को दिया, जैसे कि हमने बता है इसमें आप multiple values को प्रिंट कर सकते हैं, तो हम multiple values इसमें ले रहे हैं, ठीक है, true comma और खुछ हमें इसमें, जैसे कि हमने फ्लॉट वैलू ले ले लिए 15.5, एक नाम हमने और इसमें क्रेट कर दिया, अजय है, फिर कॉमा लगाया, और लास्ट में एक वैलू और देदी, माले जिए हमने वैलू देदी 20, ठीक है, अब इसको जैसे हमको प्रिंट करना है, तो कैसे प्रिंट करेंगे, देखे कैसे वर आएंगे list number 2, ठीक है, इस पर कारते जब हम लिखेंगे, sorry, जी 20 हो गया, list 2 जब हम प्रिंट करेंगे यहां पर, तो देखे इसको रन करेंगे, तो यहां पर हमारी list 2 हो बहुँ जो है, पूरी print हो जाएगे, ठीक है, इसमें देखे, list का use करने का मकसद यही होता है, कि जितन पुल्स a-embody list को पिरिंट करना या लिस्ट के अंडर mix value कोई भी हो integer फ्लॉर्ड वैरेबल आपकी sorry variable नहीं आपकी नंबर हो string हो ठीक है या complex value हो किसी को भी कोई किसी प्रिकार की value आप एक ही list में प्रिंट करा सकते हैं ठीक है सवन में आगा इतना तो ये था आपका एंडेक्सिंग का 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 एंडेक्सिं तो index को print करने के लिए जै कैसे होता है index तो जैसे कि हमने आपको बताया कि indexing इस प्रकार से होती है 0, 1, 2, 3, 4, 5 ठीक है अब यह हमने यहाँ पर इसके indexing कर लिए अब indexing को print अगर हमको करना है मालेज हमको अमित इसमें जो नाम दिखाए दे रहा है उसको हमको print करना है तो उसक कैसे print करेंगे किसने number पर indexing है उसकी indexing number है इसकी one ठीक है तो कैसे आएगा यह print में तो इसके लिए हमको लिखना पड़ेगा print और हमाया पर list number यह two है तो हम लिखेंगे print list two और यहाँ पर bracket में इसकी indexing number दे देंगे indexing number कितना है indexing number two पर है ठीक है 0, 1, 2 जित्ते पर है हमारा one पर है sorry तो two नहीं देंगे one देंगे यहाँ पर और इसको bracket बन कर देंगे ठीक अब इसको f57 करेंगे तो देखे नीचे अमित नाम आपका output में आ जाएगा इसी पकार से आप चाहते है अजय नाम प्रिंट हो जा तो इसकी indexing number four है तो हम four print कर देंगे आजय आ जाएगा इसी अब number में क्या आप करेगा आपको indexing में out of range आपको बता देगा ठीक है indexing के value के ही अब माले यह माइनस one देते हैं तो क्या यह प्रिंट करेगा तो बिलको प्रिंट करेगा तो अब अगर हम यहां पर लिख देते हैं minus six तो minus six में हमारे पास 40 value आ जाएगी ठीक है तो यह उल्टे से जब count करेंगे तो minus six हो जाएगी और जब correct order में प्रिंट करेंगे तो zero से 40 नमबर पर आएगा इस प्रकार से प्रिंट होता है तो यह था आपका example किसका indexing का next आते हैं इसमें example slicing का indexing का हो गया अब आते हैं इसी में हम इसको मिटाते जा रहे हैं आप लोग यह note कर लिजेगा आप लोग मिश्टेक हटा दे जाएगा लाइस लाइसिंग का देख लेते हैं एग्जामपल अब स्लाइसिंग का जो मतलब होता है बैसिकली उसको समझ लिजे इसलाइसिंग है जैसे कि जो index नमबर है हमारे 012345 अगर हम एक लिस्ट में एक साथ जादा लोगों को करना चाहते हैं जैसे कि हम यह मालेजे छोड़ना चाहते है और हम चाहते हैं कि 123 वाला जो element है एक साथ वो प्रिंट हो जाए ठीक है पहले हमने एक indexing की तो slicing का ही काम होता है कि एक साथ वो काफी values को प्रिंट कर देता है और slicing को प्रिंट करने के लिए जो है इसमें जो है slicing आपकी work करती है with minus one digit ठीक है यानि कि मालेजे हमको यह तीन value प्रिंट करने है तो यहां से 0 से यह कितनी value हो जाएंगी 4 तो इसमें हम क्या indexing one वाली value उनको प्रिंट करने है तो हम कैसे लिखेंगे इसमें one और यहां पे लगाएंगे colon इस पकार से और लिखेंगे four तो four आप आपकी value indexing तक प्रिंट नहीं होगी four से पहले क्योंकि minus one one में यह working करता है और zero की value तो हम देने रहे हैं ठीक है तो zero को वह skip करेगा तो zero पे 40 है इसको skip करतेगा सीधे एक number की value प्रिंट करेगा और फिर दो number की value प्रिंट करेगा फिर तीन number की करेगा और four number की value प्रिंट नही है slicing में इसके अंदर इसके अंदर list two में आकर लिख देना है one और को लगा के इस प्रकार से इसको रंट करेंगे तो देखे तीन नाम आपके प्रिंट हो जाएंगे ठीक है अमिद true and 50 15.5 तो यह है slicing को प्रिंट करने का तरीका ठीक है अब value अगर बढ़ाएंगे यहां से माल ठीक है क्योंकि 01 यह हो गया दूसरी नंबर पर यह हो गया प्रिंट और 4 यह है 4 ते मानस 1 में यह दो वैलू प्रिंट हो जाएगे यह हो गया यह हो गया slicing का अब आते हैं इसी में count का count का वर्क देख लेते हैं c-o-u-n-t अब इसमें count का function अगर हमको चलाना है तो count का एक जांपल कुछ इस पर कारता देखे बनेगा जैसे कि list 2 है यहां पर यह सारी values दी गई हैं आपके सामने दिख रही हैं और इसमें print करते हैं list 2 को ठीक है और इसमें हम देखते हैं कि जो अजे नाम इसमें है वो कितनी बार इसमें print हुआ या फिर 20 जो है इसमें वो कितनी बार आया तो पहले हम एक बार नाम का print करके दिखा जाते हैं ठीक है तो यहां पर list नमबर 2 ही रहेगा और बस यहां पर जो है count function को use किया जाए list 2.count लगा देंगे और bracket में जो है जिसका हमको count करना है ठीक है तो इस आजए का हमको count करना है तो हमने यह लिख दिया इस प्रकार से ठीक है और इसको कर देंग इंटर तो जैसे इस को इंटर करेंगे तो देखें आप लिखके आजाए का वन यानि क्या जो है कितनी बार प्रिंट हो रहा है एक बार ठीक है अब यहां पर देखें फोटी है तो इसकी वैलू को चिन करके हम 20 कर देते हैं और यहां पर जो है इसकी जगा हम प्रिंट लिस प्रिंट हो जाएगा ठीक है तो इस प्रकार से आप इसको प्रिंट कर सकते हैं किसी भी आपका जो है काउंट वैलू को आगे चलते हैं अब एक्जांपल देखते हैं इसी में इंडेक्स का ठीक है इंडेक्स को किस प्रकार से प्रिंट किया जाता है इंडेक्स का इंडेक् हम लिख देंगे index, ठीक है, account की जगा हम use करेंगे index function को, हमने लिखा indexing, ठीक है, अब इसमें जो है, हमको index का जो है, वो position बतानी पड़ जैसे हमको माल लें 15.5 को print करना है, तो यहां पर हमको लिखना पड़ेगा, 15.5 ठीक है, इसको जब run करेंगे, तो इसका indexing number आपको बता देगा, देखे, 0, 1, 2, 3, ठीक है, तो देखे, 3 output में आपको मिल जाएगा, इस पेकार से काम करता है, इसी पेकार से अगर हम दूसरा example लेते हैं, एक और example इसमें add करते हैं, copy करते हैं इसको, और नीचे करते हैं, paste, ठीक है, और इसमें लिखते हैं, 20 लिखा हुआ है, ठीक है, और indexing number हम देते हैं, 20, 1 देते हैं, तब देखे, यहाँ पर क्या print होगा, तो 20 देखे, इसमें 0, last में कोई value नहीं है, ठीक है, तो इसमें हम क्या करते हैं, 20, 20 कर देते हैं, ठीक है, अब देखे, यह print कर देगा, ठीक है, अब देखे, आपको इसने क्या print करके दिया, 20, 20 करने पर, 4 हो गया, यह 5 हो गया, 20,1 जब हम करेंगे तो यह आपको 5 प्रिंट कर रहा है 0,1,2,3,4,5 अब इसमें होता है क्या है यह जो सुरू की value है 0 मतलब पहला जो indexing number है यह उसको count नहीं कर रहा है देखें यहाँ पर 20,1 अब इसमें हम देखें 20,2 करते हैं तब देखें हमको output क्या मिलता है तब भी हमको 5 output मिलेगा अगर खाली 20 करते हैं तब देखें यहाँ पर 0 आएगा क्योंकि 0 indexing number है 20,1 कर रहा है तो हमको output क्या मिलना है 5 यानि कि यह जो count अब कर रहा है 0 से लेकर के और minus 1 ठीक है यहाँ से 0 से लेकर minus 1 यानि कि जितनी भी इसके बीच में आप values आएंगी वो उन सभी को count करके print कर रहा है ठीक है जैसे कि अबने 20 यानि कि वहाँ से indexing number से 0 से लेके minus 1 तक कि जो भी values है उन सभी को आपको print करके बता रहा है index करके बता रहा है तो कितने index value हैं इसके अंदर 5 है next example पर आते हैं next example जो है list में हमारे पास वो है insert का अब insert function देखे किस पकार से काम करेगा बहुती अच्छा सा example है इसका भी अब insert है तो जायर सी बात है इसमें हम किसी भी नाम को insert करा सकते हैं तो देखे कैसे काम करेगा हम यह value लेते हैं ठीक है और इसी में हम insert कराने की कोशिस करेंगे तो insert जैसे कि हमको कराना है यह अमित जो आपका नाम आपको दिखाई दे रहा है इसी के आगे हम एक value को insert कराएंगे ठीक है तो देखे यहां पर index लिखा हुआ index के हम लिखेंगे insert function को INSERT और इंसर्ट कराएंगे position नंबर आपको पताऊने ची कहां पर आपको insert कराना है तो 0 यह हो गया 1 और 2 ठीक है 012 पर आली position पर एड़ करना है तो तो हम लिखेंगे 2 यहां पर और जो आपको word एड़ करना है से कि माले जम इसमें एड़ करना जा रहे है पाइथन हमको python लिखना है यहां ठीक है हमने python लिख दिया टू कॉमा और underscore में हमारा python हो गया ठीक है इसको हमको जो है insert कराना है तो इसको run करेंगे तो यहां पर कोई error है python के बाद हाँ यह कोई bracket error है हाँ bracket नहीं error है यहां पर जो है comma नहीं लगाया है हमने two के बाद यहां पर comma जलू लगाएंगे तभी print होगा हाँ अब देखिए जो है यहां पर value print हो रही है insert list to हाँ ऐसे इसको print करना सौरी list to dot insert ठीक है इसको अटाते हैं यहां से list to dot insert two comma python अब यहां पर last मिला के इसको print करेंगे ठीक है print करेंगे अब यहां पर list to list to इस पेकार से देके लिखा जाएगा ठीक है सबसे पहले list है ही हमारी और हमको insert करना है python second number indexing पे तो हम लिखेंगे list to dot insert और two indexing number दिया comma python और फिर print करेंगे list to को तो देखें अब run करेंगे तो देखें यहां पर 20 आ जाएगा print होके अमित आ जाएगा अमित के बाद देखें python print हो रहा ठीक है तो इस परकार से indexing number को insert किया जाता है यहां पर लिख देते हैं आई एन एस ए आर्ट ठीक है insert का program है तो आपने जहां heading डाले होगे उसमें example में insert heading डालके आप इसको लिखते जाएगे ठीक है next example पर आते है पी ओपी जो कि delete करने का remove करने काम करता है तो पी ओपी का example कर लेते हैं तो जैसे कि हमने python को यहां पर add किया था अब इसी को हम remove कर लेंगे ठीक है तो बहुत ही 20 प्रिंट हो जाएगा अमिट प्रिंट हो जाएगा और हमारा जो है पाइधन यहां से चला गया 15 अजय और 20 आ ठीक है तो यह हमारा जो values है वह print होके remove हो जाएंगे अब यहां पर देखिए हमने एक मिश्टेक की है अब यह value को इंसर्ट तो कराया है लेकिन value इसमें save नहीं हो रही हमारे python ID में इसलिए जब हमने इसको remove किया था तब आप में देखा होगा true भी यहां पर जो है remove हो गया था ठीक है तो अब हमको जो है यह value जो है देनी पड़ेगी remove करने के लिए तब ही जो है print होगा तो हम copy करके यहां पर ज़रा इसको paste करते हैं फिर आप देखेगा इसका जो है output अलगाएगा ठीक है यह हमने value दी यहां पर मालेज है क्या mistake हो रही है यह नीचे करते हैं देखे अब यहां पर 20 है अमीद है python है ठीक है अब यहां पर जब हम pop function चलाएंगे लिखेंगे pop और लिखेंगे indexing number 2 ठीक है अब इसको जब र इसने इसको remove कर दिया तो इसी पेकार से कोई भी example आपको मिले तो इसलिए आप उसको बना सकते हैं आगे चलते हैं आगे जो example देखेंगे extend का देखेंगे तो चले शुन आगे चलते हैं इसी में और देखते हैं अभी हमने आपको बताया last example जो था आपका pop का था अब यह ज एक नई list इसमें जो है create करनी पड़ेगी हमको list 3 नाम से तो हमने list create कर ली माली list 3 जिसमें कि हम कुछ value देंगे indexing के अंदर list 3 equal to और इसमें हम जैसे कि दो नाम दे देते हैं माले जाए हमने दो नाम दे दिए विना कॉमा अजीत ठीक है यह दो नाम हमने इसमें दी है ठीक है list 3 में अब हम जो है list 2 को जो है extend करेंगे किसमें list 3 में तो list 2.extend extend किसमें करेंगे list 3 में लिस्ट 3 में ओर print कर देंगे फिरम list 2 को अब देखें run करेंगे जैसे ही तो आप देखे 20, Amit, 2, 15 ये सारा मारा पूरा प्रिंट हो रहा जाता है और last में देखे इसमें विने और अजीत यहां पर आपका extend हो गया है ठीक है तो यह होता है extend function आपका list के मादर से किसी को extend करना है value को तो आप easily इस परकार से extend करा सकते हैं सुन में आगया easy example extend का भी उसके बाद next example देखते हैं इसी में अगर हमको copy करना है value को तो copy का example देख लेते हैं किस परकार से होगा तो copy करने के लिए सबसे पहले जो है जैसे कि माले यह पूरी list लिखी हुई है और हम चाहते हुबा हूँ इसकी copy होके हमारे पास एक list आ जाए त चुकि हम लोग यूज करते है तो वो कैसे देखिए हम यूज करेंगे तो जैसे कि हम को list अ है और list 3 में हमको copy करना है ठीक है तो कैसे इसको क्रेंगे देखे इक दो तरीके इसकर करने के to list 3 में हम लिखेंगे यहाँ पर list 3 equal toοιπόν लिस्ट 2 jsoup dupi value है वो हमको copy करनी है तो हम copy भी लिख सकते हैं लेकिन हम copy ना लिखे इस पकार से देखे value को लिखेंगे ठीक है और print करेंगे फिर last में list two को तो देखे आप इससे इसका मतलब होता है कि यह जो symbol यहाँ पर आप देख रहे हैं इसका symbol होता है कि zero से लेके minus one तक के जित्ती values हैं उनको वो इसमें copy कर देगा तो जैसे इसको run करेंगे देखे हुबा हूँ हमारे पास वोई list बेंटो के आ जाएगी ठीक है तो यह है इसका एक feature copy करने का चाहे तो आप इसको लिख सकते हैं यहाँ फिर list two यहाँ पर इस परकार से भी लिख सकते हैं list two dot copy लिस्ट थ्री इकोल to list two dot copy ठीक है और copy में जो है हम इसमें कोई value नहीं दे रहे हैं ऐसी रहेगी और फिर बाद में जो है list three को हम print कर देंगे तो जैसे रण करेंगे देखे same value यहाँ पर आ जाएगी ठीक है दोनों तरीके से आप इसको जो है print करा सकते हैं next है जो method इसमें sorting sort method का कैसे करना है तो sort के लिए देखिए ascending order है descending order है descending order के रिवर्स value प्रिंट होगी हमारी ascending order के लिए छोटे से बड़े में value जाएगी तो अब देखिए इसको print करने के लिए सबसे पहले क्या होता है अब जैसे इसको माल लेजिए हम प्रिंट करेंगे तो यहाँ यहाँ पर हमको एक error देखने को मिलेगी देखिए लिस्ट हम यहाँ पर लिखते हैं लिस्ट टू डॉट एस ओ आर्टी लिखा हमने sort और ब्रैकेट लगाया इस पकार से और इसमें हमने किया प्रिंट टू को प्रिंट प्रिंट यहां पर कर देते हैं लिस्ट टू ठीक है प्रिंट लिट्ट टू अब इसको रन करेंगे तो देखे यहाँ परtr आए लिस्ट के अंदर कोई ऐसी वेल्यों नहीं है जिसको इंडेक्सिंग के रूप में देखा जा यानिकि अरेंडिंग पर में कूछ प्रिंट की जाए क्योंकि हमारे पास बालू भी है एंटीजर बेंगे झाली होगी नम्बर की तो यहां पर हम देखे ले दिते हैं इस पकार से यहां पर लेकि यदि लिखा हुआ है कॉमा करके हम कर देते हैं 4 ठीक है फिर कॉमा करके हम कर देते हैं 7 कॉमा करके 88 कुछ भी वैलू दे सकते हैं आप इस पर करते 134 कॉमा 2 और लास्ट में जो है इसको हम चेंज कर देते हैं तो यह हमने वैलू दे दिया अब इसको देखे हम जब रन करेंगे तो यह सौट करतेगा इसको सौट करके देखे 24720 चोटे से बड़े में इसने ascending order में इसको लगा दिया ठीक है यह हमारा ascending order में हो गया अब इसी परकार से बोला जाए आप से इसको descending order में print करना है तो descending order के लिए हम क्या करेंगे value मार पास same रहेगी value को हमको reverse कराना पड़ेगा ठीक है आप इसमें ascending के लिए कोई formula नहीं है यहां पर कि आप ascending लिखेंगे या descending लिखेंगे तो sword के बाद जो है यहां पर हम एक function का use करेंगे वह है reverse function यहां पर लिखेंगे reverse reverse equal to क्या कर देंगे true कर देंगे reverse equal to true कर देंगे तो उससे क्या benefit होगा true कर देंगे और print कर देंगे लिखेंगे अब क्या होगा यह उल्टा इसको reverse print कर देगा ठीक है यह आपका descending order में यह जो बड़ी value पहले आ जाएगी देखेंगे इस पर करते यह प्रिंट कर देगा समय आगे ascending और descending को प्रिंट करने का simple असान तरीका आप लिस्ट के मादर्म से print करा सकते हैं नेक्स्ट ग्यांपल पर चलते हैं सवन में आगे इतना अगर वीडियो आपको सवन में आ रही हो तो प्लीस लाइक जिरू कर दीजेगा और शेयर कर दीजेगा इसी पकार की helpful वीडियो को देखने के लिए नेक्स्ट आते हैं सौर्टिंग के बाद है मारे पर रिवर्स र-e-v-e-r-s-e रिवर्स को कैसे प्रिंट करना है जैसे कि माले यही वैलू है ठीक है अब इसको रिवर्स में प्रिंट करना है तो 99 से अगर इसको प्रिंट करना है तो simple सा है list. यहाँ पर हम लिख देंगे list. reverse और bracket में इसको कर देंगे blank ठीक है list. reverse इस पकार से तो आप देखिए इसको यह reverse कर देगा 99,2,134,55 इस पकार से वैलू को reverse करते है तो यह reverse करने का formula है और यह जो है आपका इसी पकार से देखे questions आपको mcqs बेस मिलेंगे ठीक है mcqs हम समझ देए आपको solve करा रहें करा से एक एक example बता रहे हैं और आपको इस पकार से वहाँ पे दे दिया जाएगा list, one, list, one, list, two करके उसके अंदर values रहेंगी और यहाँ पे उसका feature दिखा रहे हैं यह reverse करना है, pop करना है, append करना है तो यह सारे मैंने इस लिए example बता देए ठीक है तो कोई साभी आ सकता है 100% आएग तो यहाँ पर reverse का जब बोला जाए तो इस पकार से value को reverse कर देगा, output में आपके example लिखे रहेंगे, तो जो example इसके साथ match करेगा, इस जो code है आपके दिया जाएगा, pop है, remove है, यह जो भी है, तो reverse case में क्या होगा, 99 यह जो value है, अगर इस पकार quality value आपको option मिल जाए, तो आप इसको tick कर सकते हैं, next है, इसमें nested list, ठीक है, अब nested list का जो basically मकसद है, जैसे कि यह list है, इसी के अंदर हम एक और list देना चाहते हैं, इसमें कि हम कोई भी नाम बगार या देना चाहते हैं, तो इसको कैसे print करेंगे, तो इसमें use करते है nested, nested list का, तो देखें कैसे इसको print कर करके comma लगाएंगे, और यहाँ पर एक list create करेंगे, तो हम यहाँ पर नाम दे देते हैं, मालेजी हमने दिया अनुज, ठीक है, फिर इसको comma किया, यहाँ पर फिर एक हमने list और create करी, और इसमें नाम दे दिया हमने, अजय है, ठीक है, इस पिकार से, और bracket लगाके इसको कर दि to, और इसके बाद देखे, nested list आपकी जो है, इसमें print होके आ जाएगे, ठीक है, simple सा यह nested list का जाम पर, इसके बाद है, हमारे पास list comprehension, तो list comprehension जो है, वो कैसे वर करती है, list comprehension कुछ इस परकार से काम करेंगे, जैसे कि इसमें list के अंदर, कोई value है, अलफा बेट से माले सुरू हो रही है, या किसी भी अलफा बेट से सुरू हो रही है, A, B, C, A, J, A से लेके Z तक, तो उस अलफा बेट को आपको as a, start up as a variable create करना है इसमें, और इसमें value को store करना है, तो जहां पे भी A वाले list में जो भी word होंगे, उनको वो है, वो print करके दे घिए है, तो देख लेते हैं किस पर कारत बेर होगा, तो इसके लिए जो है कुछ हम यहां पे नाम जो है create करते हैं, तो तो दो नाम यह हो गया, फिर कॉमा लगाते हैं, तो नाम हम देते हैं इसमें से अलग, ठीक है यह यह हो गई हमारे पार list ठीक है अब इसमें जो है एक variable create करेंगे a equal to bracket open word जिसको जैसे लिखा जाता है word for word in list number 2 कौन से हमारे two है if word जो है हमारा dot start with start किसके साथ हमारे साथ start हो रहा है a के साथ start हो ठीक है a जो word हमारा a के साथ start हो उसको हम print करा दें किसमें a में तो जैसे ही हम इसमें run करेंगे देखे कुछ यहाँ पर mistake है start with जो लिखा हुआ है वो mistake कर रहा है यहाँ पर तो इसको starts हो जाएगा ठीक है start इस परकार से आएगा स-t-a-r-t-s-w-i-t-s अब देखते run करा के तो start with लिखा जाएगा यहनिकि a equal to word of word in list number 2 में जो कि start हो किसके साथ एवर्ट के साथ वह हमको print करने तो एवर्ट के साथ देखिए आमीत और यहाँ पर दोई नाम दिए कर वह प्रिंट हो रहा है अब इसी में से हाँ पर हम आर कर देंगे तो आर वाले जो वर्ट होंगे वह हमको मिल जाएंगे ए में तो यह है सिंपल सा nested list comprehension का example है sorry तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं list कंप्रिहेंसन ठीक है लिश्ट कंप्रिहेंसन का example है उसके बाद है last example है हमारे पाइस में list unpacking ठीक है अब list unpacking क्या है यहाँ पर इसको भी थोड़ा समझ लेते हैं list unpacking इसका जो example है कुछ इस परकार से बनेगा जैसे कि इसमें देखिए आपके फोर नाम दिये गए हैं ठीक है इसमें हम नाम को थोड़ा सा कम कर लेते हैं माले यह दो ही नाम इसमें कर लेते हैं अब list one M2 को ले लिया equal to list one list two ठीक है दो इस नाम यहां पर दिखाए दे रहा है तो M1 M2 जो है वो क्या हो जाएगा हमारा यह जो दो indexing दिये गहां है यह हो जाएगा M1 यह हो जाएगा M2 यह हो प्रण कराएं तो आप क्या होगा इसमें value store हो गई M1 की indexing की और M2 की value इसमें store हो गई list two में M1 और M2 से इसको denote कर दिया इसको unpack कर दिया तो इस प्रकार से दो नाम आपके print हो गए तो यही था आपका आपके mcqs भी थे यही और इसलिए मैं इसमें mcqs आपको नहीं करा रहा हूँ बाकि अलग से जब class होगी तो इसमें mcqs मिल जाएं क्योंकि यह वीडियो काफी लंबी है तो इसमें सारे यंपल with mcqs दोनों ही cover हुए है इसलिए इसलिए आपके mcqs में इसी प्रकार से पूछे जाएंगे तो आसा करते हैं एक class बहुत easy थी simple थी sound में आ गई होगी इन सभी के notes अब label है आप इसको purchase कर रखते हैं और कोई भी class join करने है ओ label A label या B label की आपको इसलिए मिल जाएगे